फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेकर आया हूं दो ऐसा टॉपिक्स जिसे हमें डेली रूटीन में यूज करना ही पड़ता है। फ्रेंड्स, शायद ही कोई ऐसा दिन होगा जहां आप इस तरह के सेंटेंसेस ना बोलते हो जहां आपको अप टू और वेदर का इस्तेमाल ना करना पड़े। तो आइए फ्रेंड्स देखें कि अप टू और वेदर का क्या इस्तेमाल है। फ्रेंड्स, अगर आपको कहना हो यह तुम पर निर्भर है या यह तुम पर है, तो आप कहेंगे it is up to you. यह उस पर है, it is up to him. अगर हम बात किसी फीमेल की करें तो मैं कहूंगा it is up to her. यह उन लोगों पर है, it is up to them. यह हम लोगों पर है, यानी यह हम लोगों पर डिपेंड है, it is up to us. यह आपके टीचर पर है, यानी यह बात आपके टीचर पर डिपेंड करती है, it is up to your teacher. आइए फ्रेंड्स इस बात को एग्जाम्पल में देखें। यह तुम पर है चाहे तुम पसंद करो या नापसंद। अगर आपको कहना हो यह तुम पर है तो आप कहेंगे it is up to you, और चाहे के लिए आप लिखेंगे वेदर, चाहे तुम पसंद करो वेदर you like, या आप लिखेंगे और, वेदर के साथ और आता है, और नापसंद डिसलाइक। तो फ्रेंड्स आपका पूरा सेंटेंस है यह तुम पर है चाहे तुम पसंद करो या नापसंद, तो आप कहेंगे it is up to you whether you like or dislike. तो फ्रेंड्स आपने यह देखा कि जब आपको कहना हो कि यह तुम पर है, यह मुझ पर है, यह उस पर है, या यह किसी पर है, तो आप कहेंगे it is up to, उसके बाद आप वो नाउन या प्रोनाउन बोलेंगे। आइए फ्रेंड्स कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आप इस टॉपिक को शानदार तरीके से सीख सकें। फ्रेंड्स, अगर आपको कहना हो यह तुम पर है चाहे तुम जियो या मरो, आप कहेंगे it is up to you whether you live or die. Friends, अगर आपको कहना हो ये तुम पर है चाहे तुम खाओ या सो जाओ, it is up to you whether you eat or sleep. यह उस पर है वो आए या जाए, तो आप कहेंगे it is up to her whether she comes or goes. Friends, अगर आपको कहना हो यह मुझ पर नहीं है कि मैं कॉलेज जाऊं या नहीं, तो आप कहेंगे it is not up to me whether I go to college or not. तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको अप टू और वेदर आ का इस्तेमाल शानदार तरीके से समझ में आया। फ्रेंड्स, अगर वाकई इस लेसन को आपने शानदार तरीके से सीखा तो क्या इस टॉपिक पर दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं? दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि मैं देख सकूं कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।